Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
स्वागत है दोस्तों trickskaadda में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे विविध के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को, यानी विविध से बहुत सारे एग्जामिनेशन में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इससे रिलेटेड हम लोग देखते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच में स्थित है? ऑप्शन ए है भारत चीन, ऑप्शन बी है भारत पाकिस्तान, ऑप्शन सी है भारत बांग्लादेश और ऑप्शन डी है भारत और श्रीलंका। तो मैकमोहन रेखा जो स्थित है भारत और चीन के बीच में स्थित है, तो ऑप्शन ए होगा, समझे, ऑप्शन ए। आप देखते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को, समझे। तो दोस्तों मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में स्थित है। किसके किसके बीच में स्थित है? तो भारत और चीन के बीच में स्थित है। रेडक्लिफ रेखा दूसरा है, दूसरा पॉइंट है रेडक्लिफ रेखा। तो रेडक्लिफ रेखा जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में है। रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में है। अब देखिए तीसरा पॉइंट है मैकमोहन रेखा का निर्धारण जो किया गया था वो किस वर्ष किया गया? तो 1914 में किया गया था। अब मैकमोहन रेखा है किन दो देशों के बीच में? तो भारत और चीन के बीच में है। अगला पॉइंट देखिए मेन रहीम रेखा। तो मेन रहीम रेखा किन दो देशों के बीच में है? तो रूस और फिनलैंड के बीच में है। मेन रहीम रेखा रूस और फिनलैंड के बीच में है। फिर है डुरंट रेखा। तो डुरंट रेखा जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है, समझे। ये सब जो रेखाएं हैं इससे संबंधित एग्जामिनेशन में क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इतना पॉइंट इस क्वेश्चन से। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अरे दूसरा क्वेश्चन है झुकी हुई मीनार कहाँ स्थित है? झुकी हुई मीनार कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है मास्को, ऑप्शन बी है टोक्यो, ऑप्शन सी है आगरा और ऑप्शन डी है पीसा। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी पीसा, इटली, समझे। अब देखिए इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को। तो पहला पॉइंट है कि झुकी हुई मीनार जो है वो कहाँ स्थित है? तो पीसा इटली में स्थित है, समझे। दूसरा पॉइंट देखिए जो क्रेमलिन है, क्रेमलिन कहाँ स्थित है? तो क्रेमलिन मास्को जो रूस में पड़ता है वहाँ स्थित है। फिर है ओपेरा हाउस। तो ओपेरा हाउस का चर्चा आया तो ओपेरा हाउस कहाँ स्थित है? सिडनी, जो कहाँ स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। फिर देखिए Statue of Liberty, Statue of Liberty जो है वो कहाँ स्थित है? तो न्यूयॉर्क अमेरिका में है, यूएसए, समझे। आप देखिए Statue of Unity, Statue of Unity Ahmedabad जो गुजरात में है। दोनों क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजन वाला है, यानी स्टैच्यू, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी का चर्चा किया जाएगा तो न्यूयॉर्क होगा, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का चर्चा किया जाएगा तो अहमदाबाद में है, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल का यहाँ पे मूर्ति बनाया गया है।
समझे? तो इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब देखिए अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है कि समुद्री तट किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? यानी समुद्री तट है जो किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? तो ऑप्शन ए है बांग्लादेश, ऑप्शन बी है इटली, ऑप्शन सी है डेनमार्क और ऑप्शन डी है तुर्की। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? तो डेनमार्क होगा, जो ऑप्शन सी है, समुद्री तट डेनमार्क का है। तो देखिए अब इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को, यानी पहला पॉइंट है कि समुद्री तट डेनमार्क का राष्ट्रीय चिन्ह है। कहाँ का है? डेनमार्क का। दूसरा पॉइंट देखिए, इटली का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो इटली का राष्ट्रीय चिन्ह सफेद लिली है। अब देखिए कि चांद तारा कहाँ का है? यानी चांद तारा तुर्की का राष्ट्रीय चिन्ह है। अगर क्वेश्चन किया जाए कि चांद तारा कहाँ का है तो तुर्की का है, समझे। अगला पॉइंट देखिए, अब भारत का चर्चा यहाँ पे आया है तो भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है वो अशोक स्तंभ है। कौन सा है? तो अशोक स्तंभ है। अब देखिए बांग्लादेश का, तो बांग्लादेश का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो वाटर लिली है, समझे। बांग्लादेश का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? वाटर लिली है, समझे। तो इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, यूनिवार्ता किस देश का समाचार एजेंसी है? अगर अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि यूनिवार्ता किस देश का समाचार एजेंसी है, उसका ऑप्शन ए है ब्रिटेन, ऑप्शन बी है चीन, ऑप्शन सी है रूस और ऑप्शन डी है भारत। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? भारत होगा, ऑप्शन डी, समझे। अब देखते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को। तो यूनिवार्ता का अगर चर्चा किया जाए, प्रथम पॉइंट है कि यूनिवार्ता कहाँ का समाचार एजेंसी है? तो भारत का समाचार एजेंसी है, यूनिवार्ता भारत का है। अब देखिए दूसरा पॉइंट, सिन्हुआ। सिन्हुआ कहाँ का है? तो चीन का है समाचार एजेंसी। सिन्हुआ कहाँ का समाचार एजेंसी है? तो चीन का है। अब देखिए तास, एक तास है, एक नवोस्ती है। तास और नवोस्ती दोनों कहाँ का है? तो रूस का समाचार एजेंसी है, समझिए। अगर क्वेश्चन किया जाए कि तास कहाँ का समाचार एजेंसी है तो रूस का है, नवोस्ती कहाँ का है तो ये भी रूस का है। सिन्हुआ का चर्चा किया जाएगा तो चीन का है। अब देखिए पीटीआई, पीटीआई और प्रसार भारती, पीटीआई और प्रसार भारती कहाँ का है? तो भारत का ही ये भी समाचार एजेंसी है, पीटीआई और प्रसार भारती। पीटीआई का कभी कभी पूरा नाम पूछ देता है तो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया याद रखिएगा, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, समझे। अगला पॉइंट देखिए, राइटर्स का चर्चा आया है कि राइटर्स कहाँ का समाचार एजेंसी है? तो राइटर्स ब्रिटेन का समाचार एजेंसी है, समझे। अब देखिए अगला point, double A P, double A P कहाँ का समाचार एजेंसी है? तो ये ऑस्ट्रेलिया का समाचार एजेंसी है। अगर डबल ए पी का अगर चर्चा किया जाएगा कि कहाँ का है तो ऑस्ट्रेलिया का है, समझे। अब देखते हैं अगला पॉइंट।
तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाते हैं। क्वेश्चन है कि विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाते हैं। ऑप्शन ए है एक मई, ऑप्शन बी है आठ मार्च, ऑप्शन सी है आठ मई और ऑप्शन डी है आठ अक्टूबर। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? तो आठ मई होगा, ऑप्शन सी। अब देखिए इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को हम लोग देखते हैं। तो पहला पॉइंट है कि विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में कब मनाते हैं? तो आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में मनाते हैं। अब देखिए दूसरा पॉइंट, आठ मार्च को, यानी आठ मार्च को कौन सा दिवस मनाते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाते हैं। प्रतिवर्ष आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाते हैं। अब देखिए तीसरा पॉइंट, एक मई, एक मई का चर्चा आया है तो क्या मनाते हैं? विश्व मजदूर दिवस के रूप में हम लोग एक मई को मनाते हैं। देखिए अब तीसरा पॉइंट, यानी जो आठ अक्टूबर है, यानी आठ अक्टूबर को हम लोग कौन सा दिवस के रूप में मनाते हैं? तो वायु सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। समझे, आठ अक्टूबर को वायु सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। अब देखिए दस दिसंबर, तो दस दिसंबर को कौन सा दिवस के रूप में मनाते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में हम लोग आठ दस दिसंबर को हम लोग अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। यानी अगर क्वेश्चन किया जाए कि 10 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, यानी जो क्वेश्चन है विश्व शिक्षक दिवस कब मनाते हैं। देखिए विश्व शिक्षक दिवस के रूप में कब मनाते हैं, तो इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन ए है पाँच सितंबर, ऑप्शन बी है चौदह नवंबर, ऑप्शन सी है ग्यारह नवंबर और ऑप्शन डी है पाँच अक्टूबर। तो इसका जो आंसर होगा वो पाँच अक्टूबर होगा। इसका जो आंसर होगा क्या होगा? पाँच अक्टूबर होगा। यानी पाँच अक्टूबर को हम लोग विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। तो देखिए इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को देखिए। तो पहला पॉइंट है कि विश्व शिक्षक दिवस, विश्व शिक्षक दिवस को हम लोग पाँच अक्टूबर के रूप में मनाते हैं, यानी पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाते हैं। अब देखिए राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, यहाँ राष्ट्रीय शिक्षक दिवस का चर्चा आ रहा है तो ये क्या होगा? पाँच सितंबर को है, पाँच सितंबर राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। अब विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर। अब देखिए राष्ट्रीय शिक्षक दिवस किस चीज़ के उपलक्ष्य में मनाते हैं? तो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन के याद में मनाते हैं, समझे। अगला पॉइंट देखिए, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस से क्वेश्चन आता है कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हम लोग कब मनाते हैं? तो ग्यारह नवंबर को मनाते हैं। जो हमारे भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे अबुल कलाम आजाद, उनके याद में हम लोग ग्यारह नवंबर को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं। अब देखिए अगला पॉइंट, यानी चौदह नवंबर, चौदह नवंबर को हम लोग कौन सा दिवस मनाते हैं? तो ये बाल दिवस मनाते हैं। चौदह नवंबर को बाल दिवस मनाते हैं और ये जवाहरलाल नेहरू की याद में मनाते हैं, समझे। तो इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष नौसेना दिवस के रूप में कब मनाते हैं? प्रतिवर्ष नौसेना दिवस के रूप में किस तिथि को मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए है 15 जनवरी, ऑप्शन बी है 30 जनवरी, ऑप्शन सी है 8 अक्टूबर और ऑप्शन डी है 4 दिसंबर। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी 4 दिसंबर होगा। अब देखिए इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों देखिए, यानी प्रतिवर्ष नौसेना दिवस के रूप में कब मनाते हैं? तो प्रतिवर्ष नौसेना दिवस के रूप में जो हम लोग मनाते हैं वो 4 दिसंबर को मनाते हैं। प्रतिवर्ष नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाते हैं। अब देखिए 8 अक्टूबर, यानी 8 अक्टूबर को हम लोग कौन सा दिवस मनाते हैं? तो 8 अक्टूबर को प्रतिवर्ष वायुसेना दिवस के रूप में मनाते हैं। कौन सा? तो 8 अक्टूबर को प्रतिवर्ष वायुसेना दिवस के रूप में मनाते हैं। अब देखिए अगला पॉइंट, यानी 15 जनवरी, 15 जनवरी को प्रतिवर्ष कौन सा दिवस के रूप में मनाते हैं? तो थल सेना दिवस के रूप में, समझे, थल सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। अब देखिए जब जल सेना, वायु सेना और थल सेना का चर्चा आया है तो देखिए थल सेना का अगर चर्चा किया जाएगा तो कि भारत के अभी नौसेना अध्यक्ष कौन है? तो करमबीर सिंह है, नौसेना। वायु सेना का चर्चा किया जाएगा तो आर एस भदौरिया हैं, समझे। और थल सेना का चर्चा आएगा तो बिपिन रावत हैं। अब देखिए अगला पॉइंट, यानी भारत में तीनों सेनाओं का जो प्रमुख होता है, सर्वोच्च होता है, वो कौन होता है? तो राष्ट्रपति होते हैं। कौन होते हैं? तो राष्ट्रपति होते हैं। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि किस अनुच्छेद के तहत होते हैं, तो अनुच्छेद 53 के तहत राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का प्रमुख होते हैं। अब देखिए अगला पॉइंट, यानी 30 जनवरी, 30 जनवरी को कौन सा दिवस के रूप में मनाते हैं? तो शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि गांधी जी का जो मृत्यु हुआ था 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे के द्वारा इनका हत्या किया गया था। इसके उपलक्ष्य में शहीद दिवस को मनाते हैं, शहीद दिवस। इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्त देखिए दोस्तों, तो कन्हेरी की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन है कन्हेरी की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है तो महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है दिल्ली और ऑप्शन सी है कलकत्ता, ऑप्शन डी राजस्थान। तो इसका जो आंसर होगा वो कहाँ होगा? तो महाराष्ट्र में है, समझे, महाराष्ट्र के मुंबई में है। अब देखते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को हम लोग देखते हैं। तो कन्हेरी की गुफाएं, कन्हेरी की गुफाएं का चर्चा है तो कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है, समझे। अब देखिए अगला पॉइंट, अजंता की गुफाएं, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है।
अब देखिए अगला पॉइंट, कुतुब मीनार का चर्चा आया है कि कुतुब मीनार कहाँ स्थित है, तो कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है। कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? तो दिल्ली में स्थित है। अब देखिए बीबी का मकबरा, तो बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद, समझे। इससे संबंधित कुछ पॉइंट को देखते हैं, यानी बीबी का मकबरा का चर्चा किया जाएगा कि किसने बनवाया था, तो औरंगजेब ने बनवाया था। यह रबिया दुरानी के कब्र पे बनाया गया है। इसका स्थापना सोलह सौ उनासी में किया गया था और इसको कहा जाता है बीबी के मकबरा को ताजमहल का फूहड़ नकल कहा जाता है, समझे। बड़ा इमामबाड़ा, अगला पॉइंट देखिए कि बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है, तो बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में, समझे। तो इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो ऑप्शन ए है सितार, ऑप्शन बी है तबला और ऑप्शन सी है बांसुरी, ऑप्शन डी है शहनाई। तो जो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए होगा सितार। अब देखते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को हम लोग देखते हैं। तो पंडित रविशंकर, पंडित रविशंकर सितार वादक हैं। कौन? सितार वादक हैं पंडित रविशंकर। दूसरा पॉइंट देखिए जाकिर हुसैन, तो जाकिर हुसैन का चर्चा है तो ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तबला बजाते हैं। अगला पॉइंट देखिए हरिप्रसाद चौरसिया, तो हरिप्रसाद चौरसिया एक बांसुरी वादक हैं। क्या है? तो बांसुरी वादक हैं। अब देखिए अगला पॉइंट बिस्मिल्लाह खान, कि बिस्मिल्लाह खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो यह एक प्रसिद्ध शहनाई वादक हैं। बिस्मिल्लाह खान एक प्रसिद्ध शहनाई वादक हैं। अब देखिए अगला पॉइंट शिव कुमार शर्मा, तो शिव कुमार शर्मा कौन सा वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो शिव कुमार शर्मा संतूर से संबंधित हैं, समझे। शिव कुमार शर्मा संतूर वादक हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? क्वेश्चन है कि बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? ऑप्शन ए है कथकली, ऑप्शन बी है कथक, ऑप्शन सी है मणिपुरी, ऑप्शन डी है कुचिपुड़ी, समझे। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? कथक होगा, कथक। देखिए अब इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को हम लोग देखते हैं। तो इससे संबंधित पहला पॉइंट है कि बिरजू महाराज का संबंध किस चीज से? तो कथक से है। बिरजू महाराज का संबंध कथक से है। अब दूसरा पॉइंट देखिए मृणालिनी साराभाई, मृणालिनी साराभाई का संबंध कथकली से है, कथकली नृत्य से। किनका? तो मृणालिनी साराभाई का संबंध कथकली से है। अब देखिए झावेरी बहने, झावेरी बहने का संबंध मणिपुरी नृत्य से है।
मणिपुरी नृत्य से है, समझे। अगला पॉइंट देखिए, यामिनी कृष्णमूर्ति। तो यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध भारतनाट्यम और कुचिपुड़ी दोनों से है। क्वेश्चन, कृष्णमूर्ति का संबंध किस चीज से है? तो भारतनाट्यम, कुचिपुड़ी दोनों से है, समझे। अब देखिए अगला पॉइंट, हेमा मालिनी। हेमा मालिनी का संबंध किस चीज से है? तो मोहिनी अट्टम से है। हेमा मालिनी का संबंध मोहिनी अट्टम से है। अब हेमा मालिनी से अगर क्वेश्चन संबंधित पूछा जाए कि इनका वर्तमान में संसदीय क्षेत्र कौन सा है, तो मथुरा है। कौन सा है? मथुरा है। और इससे संबंधित एक और क्वेश्चन आ सकता है कि श्रीदेवी का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, तो इनका भी संबंध मोहिनीअट्टम से ही है। श्रीदेवी का भी जो संबंध था मोहिनीअट्टम से ही है, समझे। तो इस क्वेश्चन से इतना जानकारी मिलता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर कीजिए, जिससे आपके दोस्तों को भी फायदा पहुंचे। धन्यवाद, जय हिंद।